है थो दोस्तों में हूँ निति इस और मैं हुआ भी प्लारंपूर सिटी मालेश्या में और मेरे नए बोलोग में आपका स्वागत है मैं आपको आज लेकर चलता हूँ भुकेट बिंतांग का नाइट लाइफ आपको पता होगा नाइट लाइफ के लिए मसूर है और पवेलियन आपको लेकर जलता पवेलियन मॉल जलते अंदर एंट्री करते हैं आपको बता दू यह पवेलियन मॉल है तो 2007 में ओबन हुआ था इसमें लग बाग 500-500 स्टॉप है दोस्तों मैं इसमें बता दू आपको कि यह पवेलियन मॉल में टोटल 20 फ्लोर है इसमें साथ फ्लोर शॉपिंग मॉल है साथ के ऊपर आर्टवेस लेके ऊपर तक 18 तक आपको मिल दाएगा पैवेलियन इलिट है जो होटल है और नीचे तीन बेसमेंट है तोटल लगबग 20 फ्लोर है यह पर पैवेलियन मॉल को सबसे टॉप का फ्लोर है वहां से आपको यह मिलेगा आपको टोक्यो एस्टूट मि सबसे टॉप फ्लोट आपको मिलेगा आपको बहुंची खुचुरत तरिके से सजाया गया देखिए यह प्रवेलियन मॉल बुकट बिंतां का हार्ट का बुकट बिंतां में है कि अगया है कि यह दखिया विया प्रवेलियन मॉल कि ऐसा दिखता हुआ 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 है यहां से इस्टोर चालो होता है दुकान सॉपिंग का यहां से सारा इस्टोर दिखाते हैं आपको इस्टोर चालो हैं कर दो कि अप्राइब कर दो कि अंवाली कि अंवय वड़। यह अभी हम आगे हैं यहां पे एक रेश्टरन में भूप लगवा था यहां मैंने ओर्ण किया मैगी सूप और यहां का इनर्जी ट्रिक है हंड़ेट प्लस यह देखें हंड़ेट प्लस यह मैंने ओर्ण किया तो दोस्तों कुछ ऐसा है मेरा मैगी सूप और यह हाट रिंग्स यह है मलेशियन मैगी सूप तो बहुत ही अच्छा था बहुत ही अच्छा लगा खान है टेस्ट इस्पाइसी सेम इंडिया की जैसा टेस्ट था यहां पर कि यह बहुत बिन तंग का सब्सक्राइब जापान में जो सब्सक्राइब है वह यहां पर आपको देखनों कमी लगा उसी के तर्ज पर यह बनाया गया तर्ज पर यह सामने आप देख रहे हैं यह मोनोरेल का स्टेशन है बुकट बिन तंग मोनर्या निया साम के समय कुछ ऐसा हो जाता है यहां पर बुकट बिन तंग का स्ट्रीट अभी तो कोबीट के कारण बहुत कंप क्राउड है जाता रहता है अभी कोविटल कारण लगवक सारे चीज बंद हो रहा हैं इसलिए यहां पर क्राउड दिखनी रहा है बुकिट विंदांग का साम के समय तो कुछ ऐसा हो जाता है इस स्ट्रीट बुकिट विंदांग का यह मज़ा है बुकिट विंदांग का स्ट्रीट का नाइट लाइफ का अब कर सकते हैं यह एक प्रिक एस्कूटर साइकल भी है अब है दरके यहां से आस पास का एडिया का नाइट लाइफ एंजॉए कर सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा मेरा यह ब्लोग और कैसा लगा पैवेलियन मॉल और बुकिट विंदांग का स्ट्रीट हमें जरूर बताएं कॉमेंट करके और पसंद आया ब्लोग तो सब्सक्राइब करें लाइक करें यह तक तक लिए जाहिन फिर मिलते हैं अगले ब्लोग